ना कुटुंब సభ్యులారా, परिवार के अहंकार में कैसे प्रतिभा का अपमान होता है, ये क्षेत्र इसका भुक्त भोगी रहा है। इस मिट्टी ने देश को PV Narasimha Rao जी के रूप में एक प्रधानमंत्री दिए, लेकिन Congress के शाही परिवार उनको पसंद नहीं आया और उनका कदम कदम पर अपमान किया। यही नहीं, राव साहब के निधन के बाद भी सरेआम Congress के शाही परिवार ने नरसिम्हा राव जी का अपमान करने का एक भी मौका जाने नहीं दिया। ये परिवारवादी सिर्फ और सिर्फ अपने ही बच्चों की सोचते हैं, आपके बच्चों की उनको चिंता नहीं है। इसलिए आपको BRS हो या फिर Congress, ये आपके बच्चों का भविष्य बर्बाद करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ते। इसलिए मैं कहता हूं, Congress KCR ओकटे, Congress KCR ओकटे, ఇద్దరితో జాగ్రత్తగా ఉండండి. బీజేపీ మాత్రమే Telangana ప్రతిష్టను పెంచుతుంది. నా కుటుంబ సభ్యులారా, परिवारवादी पार्टियां कानून व्यवस्था को भी बर्बाद कर देती है। जब तक Congress सत्ता में थी तब तक आए दिन बम धमाके होते थे, Congress आज भी जहां सत्ता में है वहां पीएफआई जैसे आतंकी संगठनों को बढ़ावा मिलता है। Karimnagar सहित देश के एक बहुत बड़े हिस्से को नक्सली हिंसा में झोंक दिया गया था। बीजेपी ने आतंकवाद और नक्सलवाद पर करारी चोट की। बीजेपी ने नक्सली हिंसा पर काबू करके जो माहौल बनाया उसका लाभ कोई अच्छी सरकार ले सकती थी, लेकिन परिवारवाद की भलाई में डूबे KCR इसका भी फायदा Telangana को नहीं करा पाए। पूरे Telangana के लोग जानते हैं कि कैसे BRS ने यहां की कानून व्यवस्था को बर्बाद कर दिया है। ना कुटुंब सभ्युलारा, बीजेपी की केंद्र सरकार का प्रयास पूरे Telangana के संतुलित विकास का रहा है। Karimnagar में Smart City project के लिए मोदी सरकार ने फंड स्वीकृत किया, लेकिन KCR सरकार ने इस प्रोजेक्ट में भी जमकर के रोड़े अटकाए। KCR Karimnagar को लंदन बनाने के झूठे वादे करते हैं, याद है ना? और बीजेपी Karimnagar को विकास की नई ऊंचाई पर ले जाएगी। यहां का जो प्राचीन गौरव है उसको फिर से स्थापित करेगी।